एलो स्टूडेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल तो आज हम बात करेंगे डियलेड की बुक्स के बारे में तो इंग्लिश के लिए आप लोग अनामी का सिंग की बुक ले लेना उसमें आपका पूरा स्लेबस मिल जाएगा सीडी के लिए इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स एसके मंगल की बुक ले लेना उसमें आपका पूरा स्लेबस मिल जाएगा CD के लिए जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो डोक्टर प्रियन इंदनी दिख्षित की बुक ले सकते हैं और आप SK मंगल की हिंदी मीडियम में बुक भी ले सकते हो दोनों में ही आपका पूरा स्लेबस मिल जाएगा हिंदी के लिए आप लोग जैदेव डबास की बुक ले लेना उसमें आपको पूरा स्लेबस मिल जाएगा आपका हिंदी का Health and Physical Education के लिए English Medium के स्टूडेंट्स Dr. H.L. खत्री की बुक ले लेना और हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए भी Dr. H.L. खत्री की बुक है हिंदी मीडियम में एजुकेशन सोसाइटी के लिए डॉक्टर सुमललता डॉक्टर एचल खत्री की बुख है इंग्लिश मीडियूम के स्टुडेंट्स के लिए भी और हिंदी मीडियूम के स्टुडेंट्स के लिए भी English Medium के Students के लिए Work Education की L.P. Singh की बुख है जिसमें आपको पूरा स्लेबस मिल जाएगा Hindi Medium की Students के लिए Work Education की बुख है सवीता शर्मा की जिसमें आपको सारा स्लेबस मिल जाएगा Math की आप लोगों की Hindi Medium के Students के लिए और English Medium के Students के लिए दोनों के लिए आरके मिगलानी की बुक है हिंदी मीडियम में भी और इंग्लिश मीडियम में भी तो उसमें आपको जो है पूरा स्लेवस मिल जाएगा Educational Technology की जो बुक है English Medium के Students के लिए वो है पूरम गोर की जिसमें आपको पूरा स्लेवस मिल जाएगा Educational Technology का हिंदी मीडियम के Students के लिए जो Educational Technology की बुक है वो है डोक्टर सुमललता और डोक्टर H.L. खत्री की जिसमें आपको ET का सारा स्लेवस मिल जाएगा Art Education की English Medium के Students के लिए जो बुक है वो है डोक्टर राजेश किल की जिसमें आपको सारा स्लेवस मिल जाएगा Art Education की Hindi Medium की जो बुक है वो है डोक्टर मुनीश कुमार की जिसमें आपको Art Education के टोपिक्स मिल जाएगे यहाँ पर मैंने कुछ Book Salers के Address दिये हुए हैं ताकि DLA की बुक आपको असानी से मिल सकें क्योंकि DLA की बुक जो है हर किसी दुकान पर नहीं मिलती है तो काफ़े ढूंड़ना पड़ता है इसलिए मैंने आपको जो है Address दे दिया है तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगए वीडियो को Like चैनल को Subscribe कर लेना ताकि DLA से Related सारी Information आपको मिलती रहे